एक healthy person को healthy रहने के लिए क्या जरूरी है? तो जब health की बात आती है, तो सबसे पहले हमारे दिमाग में आती है हमारी diet. तो आज इस वीडियो में हम इसी diet के बारे में जानेंगे कि पूरे दिन में हमें क्या खाना चाहिए, कितनी बार खाना चाहिए और कितनी मात्रा में खाना चाहिए? Myself प्रगती जोसी, welcome in fit me pizza. तो सबसे पहले हम देखते हैं कि healthy रहने के लिए हमें क्या खाना चाहिए? आप पूरे दिन में यदि healthy रहना चाहते हो, तो आपको उन food groups को अपनी डाइट में शामिल करना चाहिए, जो की healthy हैं, और वो healthy food groups कौन-कौन से हैं? उसमें first है fruits and vegetable, fruits and vegetable में आप जो सभी fruits और इनमें vegetables आती हैं वो, तो यह है एक हो गया food group, क्या fruits and vegetable, जो next food group है, वह है, स्टार्ची carbohydrate rich food group, और इसमें है अनाज, जैसे commonly अपन खाते हैं गेहूं और rice, चावल, next इसमें आता है bread, brown bread होती है, वो, जो की मोटे अनाज की बनी हुई होती है, next इसमें आता है pasta, और वो सभी अनाज जिनसे आटा बनता है, जैसे की बाजरा, जो, मक्का, ठीक है, तो यह है starchy carbohydrate food group, next food group है protein rich food group, protein rich food group में क्या आता है, सभी दालें, फलियां, और meat, chicken, fish, egg, next food group है dairy products, इसमें दूद और दूद से बने हुए foods आते हैं, जैसे की दूद, धाई, छाच, घी, पनीर, यह सब आते हैं dairy products में, next है fat, fat भी हमारी diet में small quantity में होना चाहिए, इसमें आप unsaturated oil ले सकते हो, जैसे की olive oil, तो हमने देखा की कौन सा food group हमारी diet में होना चाहिए, अब हम देखते हैं कि per day इन foods को हम कितनी बार लें, जैसे की पहला food group है fruits and vegetable, fruits and vegetable को पूरे दिन में कम से कम 5 बार लेना जरूरी है, नेक्स्ट है अनाज, मतलब starchy carbohydrate rich food, जिन में mainly आता है गेहूं और चावल, वो आपको पूरे दिन में 3 बार लेना चाहिए, और वो है कौन कों से है, breakfast, lunch और dinner, नेक्स्ट food group है protein, protein rich food, जैसे की फलियां दाले, इनको आप पूरे दिन में कम से कम 2 बार लेना जरूरी है, नेक्स्ट food group है dairy products, dairy products में जैसे दूद, छाच, दही, इनको आप पूरे दिन में कम से कम 2 बार लें, नेक्स्ट food group है fat, fat आपको small quantity में लेनी है, और वह ensure करें कि unsaturated oils हो, saturated fatty acids जैसे की घी, घी को आप कम से कम अपनी डाइट में लें, और olive oil और unsaturated fatty acids को ही अपनी डाइट में लें, नेक्स्ट हम देखते हैं कि healthy foods को हम पूरे दिन में कितनी मात्रा में लें, एक healthy person को 2000 kilo calorie per day लेना जरूरी होता है, और हर food की calorie measurement हम नहीं कर सकते, परन्तु इसका सबसे आसान तरीका है हमारा heart, और यह हमारा heart, पूरे food groups को कितनी मात्रा में लेना है, रिप्रेजेंट करता है, जैसे यह बंद मुठी है, यह रिप्रेजेंट करती है fruits and vegetable को, तो यह एक serving size है, मतलब इतना fruits and vegetable आपको एक meal में लेना है, एक time खाने में लेना है, जैसे breakfast, lunch और डिनर, और यह है, हर जो woman और man है, उनके लिए अलग-अलग होता है, जैसे main है, उनके लिए 2 से 3 तक fruits and vegetable serving size होता है, बंद मुठी थी, और बूमन के लिए होता है, एक से 2 fruits and vegetable की बंद मुठी की size, next है starchy carbohydrate rich food, जिसमें आते हैं, अनाज जैसे गे हूं की बनी हुई रोटी और चावल, तो इसको आप कितना लेना है आपको, जैसे जितना आपके hand में आए, एक hand cup, ऐसे लो, आटे को, वया आपको 1 serving size हो गई, तो वया मील में, कौन-कौन से breakfast, lunch, dinner में, 2 से 3 लेना है man को, और 1 से 2 लेना है serving size woman को, next है protein, अब इस hand में protein रिप्रेजेंट करता है, आपकी यह है, जितनी हतेली है, उतना, मतलब आप यदि protein rice food दाल ले रहे हो, तो वो कितनी होनी चाहिए, मोटाई भी इतनी होनी चाहिए, और उसकी जो चोड़ाई है, लंबाई चोड़ाई वो भी इतनी ही होनी चाहिए, यहां से लेके यहां तक की हतेली, प्रोटीन को रिप्रेजेंट करती है, और इतन अब तो ले लिया, एक इलाज चाज का और शाम को ले लिया, एक इलाज दूद, तो यह है dairy product लेने का सही तरीका है, नेक्स्ट एप फेट, फेट आपको कितलान लेना है, वहां आता है आपके हैंड में, तो यह थम्ब है, वहां रिप्रेजेंट करता है फेट को, पूरे द दिन में और पूरे दिन में कितनी मात्रा में लेना है, और यह है एक healthy measurement है, इसको आप अपने हिसाब से up and down ले सकते हैं, तो I hope आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, और बेल आइकन दबाएं, और वीडियो को लाइक करें, कमेंट कर शेयर करें, पहेंक्तैंक्थ।